Find the probability distribution of y. y किसको represent कर रहे है? In two throws of two dimes, where y represents the number of times a total of nine. Number of times a total of nine appears. क्या है? Two throws है. Number of throws कितने है? टू किसके? पेरोग डाइस के. ठीके? तो y की value क्या हो सकती है? ऐसा हो सकता है, एक भी बार nine आए. ऐसा हो सकता है कि एक बार nine आज़े और ऐसा हो सकता है कि दू बार. अब nine कैसे आता है? डाइस पे. Nine आता है कैसे? 3, 6, 4, 5, 5, 4, 6. ये nine आने की प्राइलटी है. तो इसमें success क्या हो सकता है? getting a total of nine. तो nine आने की प्राइलटी कितनी है? एक, दो, तीन, चार. विचार कैसे हो गए? ठीक है? फूर अपॉन. टोटल कितने कैस बने ही हमार पास? 36. तो ये आगी nine आने की प्राइलटी. Nine ना आने की प्राइलटी कितनी हुए? 32 अपॉन. तो इसका मतलब पहले टॉस्प पर ही पे लियर दूसरे टॉस्प पर ही पे लियर. येनि की 32 अपॉन. और अगले ये भी 32 अपॉन. ठीक है? येनि कितना हुए? 48 अपॉन. तो 64 अपॉन. अब इसमें क्या है? एक टॉस्प पर क्या आना है? ना आना है. तो सक्सेस, फेलियर. ये फिर क्या हुए? फेलियर. सक्सेस. ना आने की प्राइलटी कितनी है? 4 x 36. यानि की 1 upon 9. और ना आने की प्राइलटी कितनी है? 8 upon 9. ऐसे इसके लिए क्या हुए? 8 upon 9. और 1 upon 9. तो 8, 8, 16. और 9, 81. अब दूनों टॉस्प पर क्या है? सक्सेस मिल जाए. यानि की 1 upon 9 into 1 upon 9. तो कितना हो गया? 1 upon 36. अब इसमें एड़ करके देख लो. कितना बनना चाहिए? टोटल आज़ाने सी बाना. चार और 6, 10 और 11, 1. 6 और 7 और 8, 81 upon 51. नाइन नाइन जा एटीवन हो है हमें. ठीक है तो यह हमार पास क्या है? प्रावलिटी डिस्ट्विशन है. किसका? रेंडम वेरिवल य का और य किसको रेप्रेजेंट करें? नंबर ओफ टाइम्स और टूटल ओफ नाइन. ऐसा हो सकत है नहीं कि पहले टौस पे सक्सेस, दूसरे पे फेलियर या फिर पहले फेलियर दूसरे पे सक्सेस . ऐसा हो सकता है कि जरने भी टौस पे सम ताइन रहें? तो पहले वाले पे स्थाइन या यदो कि प्योंकि पने जोड़ा फेhando को सबस्क dakika क्यों कईने ना? जो प्योंकि एक